तो देखिए फ्रेंड्स, एक सौ एक रुपये मैंने ऐड कर लिए, मतलब हंड्रेड रुपीज़ ऐड किए थे, जो वन पॉइंट सेवन एट है वो एक्स्ट्रा मुझे पड़े हैं। ठीक है, अभी मुझे क्या करना है, व्यू होम पे जाना है और अभी मुझे क्या करना है, मुझे अभी ये पैसे अपने बैंक में वापस भेजने हैं। मतलब मैंने क्रेडिट कार्ड से ऐड कर लिए हैं, यहाँ से मुझे अभी अपने बैंक में वापस भेजने होंगे, फिर ही मैं उनको यूज़ कर पाऊँगा। तो उसके लिए मैं फिर से PayZapp वॉलेट में जाऊँगा। जैसे कि मैंने बताया ये ऑप्शन इन फ्यूचर आगे पीछे हो सकता है, वीडियो रेलेवेंट ही रहेगा, सिर्फ ये ऑप्शन ढूंढ लेना अगर जस्ट इन केस आगे पीछे हो गया है तो। अभी PayZapp मैंने दबाया यहाँ पे। तो अभी मुझे क्या करना है friends, send money to account, इस पर टैप कर लेना है। अभी मैंने पहले से अपना बैंक अकाउंट ऐड करके रखा हुआ था। अगर नया अकाउंट ऐड करना है उसके लिए ये देखिए ऐड न्यू पे टैप करना है आपने, और उसके बाद यहाँ पे बैंक का नाम सर्च करना है। जो भी बैंक का जिसमें आप पैसे भेज रहे हो अपने बैंक में या किसी को भेज रहे हैं, उनका यहाँ पे बैंक अकाउंट सर्च कर लेना। सॉरी, यहाँ पे स्टेट लिखना पड़ेगा। देखिए ये स्टेट Bank ऑफ इंडिया आ गया। अभी मुझे अपना अकाउंट नंबर ऐड करना है, फिर से वो अपने अकाउंट नंबर का वेरीफाई करने के लिए दोबारा ऐड करना है, बैंक का I F S C code, सब कुछ मैं करके ही दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स ऐसे ही आपने अपनी बैंक की सारी डिटेल्स एंटर करने के बाद ऐड बेनिफिशरी पे टैप कर देना है। अभी ये बेनिफिशरी ऐड हो गया है। अभी इसको अप्रूव होने में लगेंगे चार घंटे तक। ठीक है, चार घंटे के बाद ही बेनिफिशरी ये अप्रूव हो जाएगा। उस समय तक हम देखिए you can send up to two thousand from four hours to twenty four hours, मतलब चार घंटे के बाद हम ये जो बेनिफिशरी ऐड किया है उसको पैसे भेज सकते हैं। ठीक है, और अभी मैं अभी मैं आगे का प्रोसेस बता देता हूँ आपको। देखिए जब एक बार बेनिफिशरी अप्रूव हो जाएगा, मतलब चार घंटे वेट कर लेना। अगर आपका अपना अकाउंट होगा एच डी एफ सी का तो वो शायद पहले से ही ऐड होगा, इन that case शायद चार घंटे ना वेट करना पड़े। ऐसे अगर और बैंक अकाउंट ऐड किया है हमने, इसीलिए वेट करना पड़ रहा है। अभी PayZapp वॉलेट पे फिर से टैप कर देंगे और यहाँ पे सेंड मनी पे जाएंगे और यहाँ पे देखिए जो अप्रूव बेनिफिशरी है वो नीचे है। मैं उसको बता देता हूँ। देखिए जब आपका बेनिफिशरी जो ऐड मैंने आपको प्रोसेस बताया, जब वो ऐड हो जाएगा सक्सेसफुली, देखिए यहाँ पे पेंडिंग दिख रहा है ना, फिर ऐसा दिखेगा नीचे वाला अकाउंट मैंने पहले से ऐड किया हुआ ऐसा दिखेगा। फिर आपने पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए यहाँ पे टैप कर लेना है, फिर अमाउंट एंटर करना है कितने पैसे भेजने, ठीक है, और उसके बाद आपने स्वाइप टू पे पे टैप कर देना है। यहाँ पे देखिए, तो देखिए सक्सेसफुली हमने अपने बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर लिए हैं। तो ऐसे करके आप क्या कर सकते हो, अपने क्रेडिट कार्ड से पैसे ऐड कर सकते हो, अपने फिर बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हो।